नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 27 सितंबर, दिन बुधवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। अब सरकारी जमीन का online डाटा होगा तैयार। BPSC उनहत्तरवीं पीटी परीक्षा को लेकर अहम notice जारी। Bihar की राजधानी में इस दिन लग रहा रोजगार मेला। अब आपके पोस्ट ऑफिस में ही बन जाएगा Aadhar card. Third ODI में ऐसी होगी टीम इंडिया की प्लेइंग 11। अब चलिए बढ़ते हैं Bihar के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। SJVN में Officer एवं Junior Field Officer के 155 पदों पर निकली भर्ती। भारत सरकार और हिमाचल प्रदेश राज्य सरकार के संयुक्त उपक्रम और मिनी रत्न कंपनी SJVN limited की ओर से Officer एवं Junior Field Officer के 155 पदों पर भर्ती निकाली गई है। ऐसे में वे उम्मीदवार जो इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वह SJVN की आधिकारिक वेबसाइट sjvn.nic.in पर जाकर online तरीके से अपना आवेदन फॉर्म भर सकते हैं। बता दें कि आवेदन करने की अंतिम तारीख 11 अक्टूबर 2023 तक निर्धारित की गई है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो उम्मीदवार ने संबंधित क्षेत्र में पदानुसार inter, CA, ICWA, CMA संबंधित क्षेत्र में यूजी, पीजी डिग्री, डिप्लोमा आदि प्राप्त किया हो। इस भर्ती से जुड़ी अधिक जानकारी के लिए उम्मीदवार जारी किए गए अधिसूचना को देख सकते हैं। अब सरकारी जमीन का online डाटा होगा तैयार। Bihar की राजधानी patna के शास्त्री नगर स्थित सर्वे प्रशिक्षण संस्थान में आयोजित बैठक में राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के सचिव जय शाह के द्वारा विभागीय अधिकारियों के साथ सभी जिलों के अपर समाहर्ता को निर्देश देते हुए कहा गया कि अब राज्य में सरकारी जमीनों का online डाटा तैयार होगा और विभाग इससे संबंधित जमीन के पूरे विवरण को वेबसाइट पर अपलोड करेगा और साथ ही ई म्यूटेशन के सॉफ्टवेयर से भी जोड़ा जाएगा ताकि सरकार सरकारी जमीन को सुरक्षित रख सके और उस पर अवैध कब्जा न हो सके। बता दें कि विभाग के द्वारा बताया गया कि सरकारी जमीन की एंट्री का ड्राफ्ट कर्मचारी के द्वारा तैयार किए जाएंगे और राजस्व अधिकारी के स्तर से इसकी जांच होने के बाद अंचलाधिकारी इस ड्राफ्ट को स्वीकृत करेंगे। वहीं अगर इस दौरान राजस्व कर्मियों को अगर कोई अधूरा आवेदन प्राप्त होता है तो उस स्थिति में इसे संबंधित आवेदक को लौटा दिया जाएगा और इसकी सूचना रैयतों को फोन या एसएमएस के माध्यम से दे दी जाएगी। BPSC उनहत्तरवीं पीटी परीक्षा को लेकर अहम notice जारी। अगर आप भी उन अभ्यर्थियों में से हैं जिन्होंने BPSC के उनहत्तरवीं पीटी परीक्षा में शामिल होने के लिए आवेदन किया था तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि Bihar लोक सेवा आयोग के द्वारा BPSC उनहत्तरवीं पीटी परीक्षा को लेकर अहम सूचना जारी की गई है, जिसके तहत यह परीक्षा 30 सितंबर को आयोजित की जा रही है, जो कि एक ही पाली में आयोजित होगी। बता दें कि इस पाली की परीक्षा की शुरुआत दोपहर बारह बजे से लेकर दोपहर दो बजे तक होगी। ऐसे में अभ्यर्थियों के एंट्री की शुरुआत सुबह साढ़े नौ बजे से हो जाएगी। वहीं ग्यारह बजे के बाद किसी भी कीमत पर परीक्षार्थियों को एंट्री नहीं दी जाएगी। वहीं इसकी मुख्य परीक्षा का आयोजन 17 नवंबर को किया जाएगा और फिर इंटरव्यू 9 दिसंबर से लेकर 16 दिसंबर तक आयोजित किया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आप इस परीक्षा से जुड़ी अधिक जानकारी लेना चाहते हैं तो आप BPSC की आधिकारिक वेबसाइट bpsc.bih.nic.in पर जाकर देख सकते हैं।
Bihar के इस जिला में बनेगा दूसरा tiger reserve. राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण की आपत्तियों के बाद बेतिया वाल्मीकि tiger reserve के बाद अब Bihar के kaimur के वन्य जीव अभ्यारण्य में राज्य का दूसरा tiger reserve बनाने के लिए वन विभाग के द्वारा नए सिरे से प्रस्ताव तैयार कर लिया गया है, जिसे अगले महीने एनटीसीए यानी कि राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण को भेज दिया जाएगा। अगर ऐसे में इस प्रस्ताव पर स्वीकृति मिल जाती है तो दिसंबर में यह देश का पचपनवां और राज्य का दूसरा tiger reserve घोषित हो जाएगा। इसके अलावा chief wild life warden P K Gupta के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि kaimur वन्य प्रणाली अभ्यारण्य को tiger reserve घोषित करने की प्रक्रिया चल रही है। एनटीसीए के द्वारा संशोधित प्रस्ताव मांगा गया था, यह काम पूरा हो गया है। Bihari Pehchan में आज हम बात करेंगे Ananth Kumar के बारे में। Ananth Kumar भारतीय मूल के एक जर्मन लेखक, अनुवादक और साहित्यिक आलोचक हैं। उनका बचपन मोतिहारी में बीता। वह जर्मनी के कैसल में रहते हैं। Bihar के एक भारतीय शिक्षक के बेटे Ananth Kumar उन्नीस सौ इक्यानवे से उन्नीस सौ अंठानवे तक जीएचके में कॉलेज गए, जहां उन्होंने अल्फ्रेड डोबलिन के महाकाव्य उपन्यास मानस पर अपनी थीसिस लिखते हुए जर्मन साहित्य में मास्टर डिग्री प्राप्त की। वे अपने साहित्यिक कार्यों में जर्मन समाज में एक विदेशी के अनुभवों को भारतीय संस्कृति से जोड़ते हैं। उनका पहला काम फ्रेमडे फ्राउ फ्रेमडर मान इसकी सार्वभौमिक अंतर्दृष्टि और अभिव्यंजक बोधगम्यता की विशेषता है। Ananth Kumar association of German authors और लिटरेरी सोसाइटी ऑफ हेसन के सदस्य हैं। इन्होंने कई नोवेल, कविता, गद्य, बच्चों की किताबें, गैर काल्पनिक और अंग्रेजी में भी कई किताबें लिखी हैं। इनके लिखने की शैली के लिए इन्हें कई पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है। अब आपके पोस्ट ऑफिस में ही बन जाएगा Aadhar card. Bihar सर्कल के तहत आने वाले 8000 डाकघरों में एक बार फिर से अक्टूबर के महीने से आधार केंद्र शुरू हो जाने की उम्मीद है। दरअसल बीते कई समय से किट पुराने हो जाने के कारण डाकघरों से आधार केंद्रों में आधार बनाने व संशोधन का काम बंद करना पड़ा था, लेकिन अब इसे दोबारा चालू करने के लिए नई किट दी जाएगी। इस संबंध में डाक विभाग Bihar सर्कल से मिली जानकारी के अनुसार इन केंद्रों पर बच्चों सहित पाँच वर्ष से अधिक उम्र के लोगों का भी Aadhar card बनाया जाए। वहीं अगर आप अपने नजदीकी आधार केंद्र को तलाशना चाहते हैं तो इसके लिए आपको H T T P S slash slash appointments dot U I D A I dot G O V dot in slash capital E A C E N T E R search A S P X question mark value is equal to two पर जाए। मालूम हो कि वर्तमान में शुरू किए जाने वाले आधार केंद्रों में काम करने के लिए इच्छुक उम्मीदवारों को भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण की ओर से परीक्षा ली जा रही है। इसमें पास होने वाले अभ्यर्थियों को आधार ऑपरेटर या सुपरवाइजर का प्रमाण पत्र दिया जाएगा, जिसके बाद उनकी नियुक्ति की जाएगी। राज्य के सभी पाँच सौ निन्यानवे इंटर कॉलेजों की इसी हफ्ते होगी जांच। Bihar सरकार के शिक्षा विभाग के द्वारा लिए गए निर्णय के तहत अब विभाग के अधिकारी के द्वारा राज्य के सभी पाँच सौ निन्यानवे इंटर कॉलेजों की जांच की जाएगी। बता दें कि यह जांच इसी हफ्ते की जाएगी और अधिकारी अपने अपने आवंटित जिले की रिपोर्ट तीस सितंबर को अपर मुख्य सचिव के के पाठक को उपलब्ध कराएंगे।
इस बारे में विभाग के निदेशक प्रशासन और अपर मुख्य सचिव सुबोध कुमार के द्वारा पत्र जारी कर यह जानकारी दी गई है कि यह जांच औचक होगी। उन्होंने बताया कि किसी भी कार्य दिवस पर अधिकारी कॉलेजों की जांच करेंगे। वहीं अधिकारियों को कॉलेज की जांच करने के दौरान यह खास ध्यान रखा गया है कि किसी अधिकारी को उसके गृह जिला के आवंटित कॉलेज का जिम्मा न दिया जाए। बता दें कि उन्होंने बताया कि राज्य सरकार की ओर से सरकारी कॉलेजों और अंगीभूत डिग्री कॉलेजों में वेतन व अनुदान दिया जाता है, इसलिए वहां की पढ़ाई दुरुस्त हो सके इसको लेकर विभाग की ओर से यह कवायद शुरू की गई है। Bihar में शुरू होगा लीवर और किडनी ट्रांसप्लांट। बहुत जल्दी Bihar में भी लीवर और किडनी ट्रांसप्लांट की शुरुआत होने वाली है। दरअसल patna एम्स के कार्यकारी निदेशक डॉक्टर गोपाल कृष्ण पॉल के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि दिल्ली के लीवर और पित्त विज्ञान संस्थान के एक्सपर्ट के द्वारा patna एम्स के डॉक्टरों को बाकायदा इसकी ट्रेनिंग दी जाएगी। उन्होंने बताया कि इस तरह के प्रशिक्षण और सहायता के लिए PGIMER यानी कि post graduate institute of medical education and research Chandigarh और patna के IGIMS के साथ भी समझौता किया गया है। ऐसे में हमें उम्मीद है कि राज्य अंग और SOTTO यानी कि उत्तक प्रत्यारोपण संगठन के द्वारा जल्द ही संस्थान का निरीक्षण किया जाएगा और फिर उसके बाद हम संस्थान के बाहर किडनी प्रत्यारोपण का काम शुरू कर सकेंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि SOTTO वो होते हैं जो अंग और उत्तक प्रत्यारोपण के लिए मंजूरी देते हैं। Bihar पर्यटन में आज हम बात करेंगे सूफी सर्किट के बारे में। Bihar को भारतीय उपमहाद्वीप के पहले कुछ स्थानों के रूप में जाना जाता है जहां रहस्यवादी सूफियों ने निवास किया था। इसके शुरुआती अनुयायी सूफीवाद के चिश्ती और सुहरावर्दिया आदेशों से संबंधित थे। कादरी आदेश, जिसे अब राज्य में मुख्य सूफी आदेश माना जाता है, उसके एक प्रमुख प्रतिनिधि थे। Bihar राज्य के औरंगाबाद जिले में स्थित अमझर शरीफ के सैयद मोहम्मद। Bihar में सूफीवाद के आगमन के कारण सूफी संतों और उपदेशकों की मस्जिदों और खानकाहों का निर्माण हुआ और इसे शिक्षा के केंद्रों के रूप में बदल दिया गया। फुलवारी शरीफ में हजरत अताउल्लाह की मस्जिद, जो मुगल सम्राट अकबर के काल की एक शिलालेख है, यहाँ के मदरसे अभी भी छात्रों को इस्लामी धर्मशास्त्र पर ज्ञान प्रदान करते हैं। अमझर शरीफ, मनेर शरीफ, Bihar शरीफ और भी कितने मदरसे और मस्जिद सूफीवाद के प्रत्यक्ष का प्रमाण है। वास्तव में Bihar में सूफी संतों से जुड़े सैकड़ों पवित्र स्थान है, जहां सूफीवाद अभी भी एक संपन्न परंपरा है और कई महत्वपूर्ण सूफी केंद्र अभी भी पनप रहे हैं। आज यह क्षेत्र पर्यटकों के लिए एक महत्वपूर्ण केंद्र बन गया है। स्वास्थ्य विभाग ने बताया फाइलेरिया से मुक्ति पाने के उपाय। विश्व स्वास्थ्य संगठन कार्यालय में मीडिया कर्मियों से बातचीत करते हुए स्वास्थ्य विभाग के अपर निदेशक सह राज्य कार्यक्रम पदाधिकारी फाइलेरिया डॉक्टर परमेश्वर प्रसाद के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि अगर फाइलेरिया से ग्रसित व्यक्ति पाँच सालों तक के लिए लगातार दवा खाता है तो उसे इस बीमारी से मुक्ति मिल सकती है और ऐसे पूरा राज्य भी फाइलेरिया मुक्त हो जाएगा। उन्होंने बताया कि वर्तमान में kishanganj, अररिया व madhepura फाइलेरिया मुक्त होने के कगार पर पहुंच चुका है। इसके अलावा उन्होंने मीडिया कर्मियों से अपील करते हुए कहा कि अभियान के दौरान दवा सेवन से होने वाले प्रभाव को नकारात्मक तरीके से पेश करने पर अभियान पर इसका असर पड़ता है, इसलिए इस अभियान की महत्ता के बारे में लोगों को जागरूक किया जाना चाहिए और साथ ही नकारात्मक खबरों को प्रकाशित करने से भी बचना चाहिए।
बीएसएससी के ग्यारह हजार अंठानवे पदों के लिए इस दिन से कड़े आवेदन। Bihar कर्मचारी चयन आयोग यानी कि बीएसएससी के द्वारा द्वितीय इंटर स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा को लेकर नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। बता दें कि इस परीक्षा के तहत कुल ग्यारह हजार अंठानवे पदों पर बहाली की जाएगी। वहीं जारी किए गए नोटिफिकेशन के अनुसार जो अभ्यर्थी इस पद के लिए आवेदन करना चाहते हैं वह सत्ताईस सितंबर यानी कि आज से आवेदन कर सकते हैं। वहीं आवेदन करने की अंतिम तारीख ग्यारह नवंबर दो हजार तेईस तक निर्धारित की गई है। मालूम हो कि आयोग की ओर से स्पष्ट किया गया है कि रिक्तियां औपबंधिक है, इसमें ऐसे में इनकी सीटों की संख्या घट या बढ़ सकती है। वहीं इस भर्ती के लिए राज्य के बाहर के अभ्यर्थियों को आरक्षण का लाभ नहीं मिलेगा। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो उम्मीदवार को बारहवीं पास होना अनिवार्य है। वहीं इसके लिए आवेदन करने वाले अभ्यर्थी की न्यूनतम उम्र अठारह वर्ष और अधिकतम उम्र सीमा सैंतीस वर्ष निर्धारित की गई है। खान सर ने बिग बी को patna में Litti Chokha के लिए किया आमंत्रित। अपने पढ़ाने के तरीके से मशहूर हुए खान सर केबीसी 15 के स्पेशल एपिसोड 31 में यूट्यूबर जाकिर खान के साथ पहुंचे थे। इस दौरान खान सर ने अमिताभ बच्चन को patna आने और यहां के Litti Chokha खाने के लिए इनवाइट किया। दरअसल शो के दौरान 3000 के सवाल के लिए इमेज बेस्ड सवाल किया गया था। बता दें कि सवाल था कि इनमें से कौन सा चोखा का पारंपरिक सांगत है। इसके जवाब में खान सर ने लिट्टी कहा। वहीं सवाल का जवाब देने के बाद उन्होंने अमिताभ बच्चन से कहा कि सर, मैं आपको patna आने के लिए आमंत्रित करता हूँ, हम आपको वहाँ Litti Chokha खिलाएंगे। उन्होंने कहा कि Litti Chokha Bihar की सबसे मशहूर डिश है। इस पर अमिताभ बच्चन खान सर से कहते हैं कि मैं वहां कई बार गया हूं और Litti Chokha का भी आनंद लिया हूं, यह बहुत टेस्टी होती है। Bihar की राजधानी में इस दिन लग रहा रोजगार मेला। अगर आप भी बेरोजगार हैं और रोजगार की तलाश में हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि 1 अक्टूबर 2023 को patna के बोरिंग रोड स्थित हरिहर चैम्बर में रोजगार मेला का आयोजन किया जा रहा है, जिसमें पूरे देश की अलग अलग कंपनियों से हायरिंग की जाएगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस रोजगार मेला में दसवीं पास से लेकर वोकेशनल कोर्स किए गए सभी लोग भी अपनी जरूरी दस्तावेजों के साथ इसमें भाग ले सकते हैं। इसमें भाग लेने वाले अभ्यर्थियों को अपने साथ निबंधन प्रमाण पत्र, पासपोर्ट साइज का फोटो, बायोडाटा और सभी पत्र की मूल कॉपी लेकर आयोजन स्थल पर जाना होगा। मालूम हो कि इस रोजगार मेला में दसवीं पास युवाओं के लिए 500 नौकरियां, बारहवीं पास युवाओं के लिए 470 और अन्य ग्रेजुएशन सहित वोकेशनल कोर्स के अभ्यर्थियों के लिए 700 पदों पर नौकरियां उपलब्ध करवाई जाएंगी। मनीष कश्यप के जुडिशियल कस्टडी में शामिल पांच पुलिसकर्मी सस्पेंड। कुछ दिन पहले मनीष कश्यप के द्वारा जुडिशियल कस्टडी में कहा गया था कि मैं चारा चोर का बेटा नहीं हूं जो डर जाऊंगा। वहीं अब उनके इस बयान पर patna पुलिस के द्वारा मनीष कश्यप को बेऊर जेल में लाने और ले जाने वाली एस्कॉर्ट टीम में शामिल पांच पुलिस वालों को तत्काल प्रभाव से सस्पेंड कर दिया गया है। इस मामले को लेकर एसएसपी राजीव मिश्रा के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि इस मामले की आगे की जाँच चल रही है और साथ ही एस्कॉर्ट टीम में शामिल पुलिसकर्मियों से भी स्पष्टीकरण की मांग की गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि मनीष कश्यप के इस बयान से जुड़ा जब वीडियो सामने आया तो पुलिस मुख्यालय के द्वारा संज्ञान लिया गया। इस बारे में आर्थिक अपराध इकाई के एडीजी नैयर हसनैन खान के द्वारा बताया गया कि कोर्ट में पेशी होने के बाद मनीष कश्यप के द्वारा जो बयान दिया गया था उस पर patna एसएसपी को पूरे प्रकरण की जांच करने का निर्देश दिया गया था।
Bihar के पुराने जल स्रोतों को सरकार करेगी पुनर्जीवित। बाढ़ सुखाड़ मामले में हुई बैठक में सामने आई जानकारी से कि राज्य के सात जिलों में भूजल की उपलब्धता में तेजी से कमी आ रही है, उसको देखते हुए यह निर्णय लिया गया है कि राज्य में जल जीवन हरियाली के तहत पुराने अतिक्रमित जल स्रोतों की खोज कर उसे पुनर्जीवित किया जाएगा ताकि भूजल की उपलब्धता को बढ़ाया जा सके, जिसके पहले चरण के तहत munger, बांका, भागलपुर, jamui, kaimur, गया और nawada में इस अभियान की शुरुआत की जाएगी। मालूम हो कि पीएचईडी के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार इन जिलों में क्रिटिकल जोन चिन्हित किया जाएगा। इसके लिए विभाग की ओर से अधिकारियों को सर्वे शुरू करने का दिशा निर्देश दे दिया गया है। बता दें कि इस अभियान के तहत पुराने जल स्रोतों की पहचान करके अतिक्रमण मुक्त कराया जाएगा। पोखर, तालाब, कुएं को दुरुस्त किया जाएगा और नए पेड़ लगेंगे। क्रिटिकल जोन में तकनीकी रूप से सर्वे होगा और निदान निकाला जाएगा। नए तालाब व पोखर बनाए जाएंगे। घरों में सोख्ता बनाने के लिए लोगों को जागरूक किया जाएगा और पानी का संरक्षण किया जाएगा। प्रदेश में मौसम बना रहेगा शुष्क। Bihar में पिछले तीन चार दिन से हो रही बारिश से अब रुक गई है। ऐसे में अब प्रदेश का मिजाज गरमाने लगा है, यानी कि तापमान में बढ़ोतरी देखी जा रही है। मौसम विभाग की तरफ से जारी अपडेट के अनुसार अगले दो से तीन दिनों तक प्रदेश में बारिश होने की संभावना न के बराबर है। हालांकि मौसम विभाग ने यह भी स्पष्ट तौर पर नहीं कहा है कि कब से बारिश की शुरुआत हो सकती है, लेकिन अट्ठाईस सितंबर से प्रदेश में मानसून की गतिविधियों में बढ़ोतरी की बात कही जा रही है। सत्ताईस से तीस सितंबर तक जारी अपडेट में बारिश की संभावना से इनकार किया गया है। साथ ही प्रदेश के कई जिलों में मौसम शुष्क बने रहने की बात कही गई है, जबकि कई जिलों में अभी भी एक से दो स्थानों पर बारिश की संभावना जताई गई है। हिंदू पंचांगों की माने तो हथिया नक्षत्र में फिर से प्रदेश में उसी तरह की बारिश की संभावना जताई जा रही है। ऐसे में अब देखना है कि प्रदेश में किस तरह की बारिश होती है। प्रदेश में बारिश कम होने के कारण दक्षिण पश्चिम Bihar में जल संकट जैसी समस्या भी उत्पन्न हो गई है। साथ ही इससे धान की फसलों को भी नुकसान होने वाला है। इन जिलों के अधिकारियों का हुआ तबादला। बीते ही दिनों Bihar में नौ आईएएस अधिकारियों का तबादला Bihar सरकार द्वारा कर दिया गया। बता दें कि इस तबादले के दौरान सात जिलों के जिलाधिकारियों के तबादले किए गए हैं। इसकी अधिसूचना सामान्य प्रशासन विभाग की तरफ से जारी की जा चुकी है। इन सात जिलों में jamui, sheohar, munger, सासाराम, kishanganj, औरंगाबाद शामिल है। जारी हुए इस अधिसूचना के मुताबिक jamui के डीएम अवनीश कुमार सिंह को वहां से हटाकर munger का नया डीएम बनाया गया है। मुख्यमंत्री सचिवालय में संयुक्त सचिव के पद पर तैनात राकेश कुमार को jamui का नया डीएम बनाया गया है। munger में जिलाधिकारी पद पर तैनात नवीन कुमार को rohtas सासाराम का नया डीएम बनाया गया है। वह ऐसे ही अन्य जिलों के अधिकारियों का भी तबादला किया गया है। एशियन गेम्स 2023 में भारत ने इकतालीस साल बाद घुड़सवारी में जीता गोल्ड मेडल। एशियन गेम्स 2023 के तीसरे दिन भारत ने घुड़सवारी में 41 साल बाद गोल्ड मेडल जीतकर इतिहास रच दिया। बता दें कि भारतीय घुड़सवार सुदीप्ति हजेला, दिव्य कीर्ति सिंह, अनुष अग्रवाल और हृदय छेड़ा के द्वारा टीम इवेंट में शानदार प्रदर्शन करते हुए अपने नाम गोल्ड मेडल कर लिया गया। मालूम हो कि भारतीय टीम की ओर से दो सौ नौ दो शून्य पाँच पॉइंट हासिल करते हुए अपने नाम ये मुकाम हासिल किया गया है, जिसमें से दिव्य कीर्ति सिंह को अड़सठ दशमलव एक सात छह पॉइंट हासिल हुए, तो वहीं हृदय छेड़ा को उनहत्तर दशमलव नौ चार एक पॉइंट और अनुष अग्रवाल को इकहत्तर दशमलव शून्य शून्य आठ पॉइंट्स मिले। मालूम हो कि इससे पहले महिला क्रिकेट टीम ने श्रीलंका को उन्नीस रनों से हराते हुए गोल्ड मेडल जीता था। ऐसे में अब इंडिया के पास कुल मेडल्स की संख्या चौदह हो गई है, जिसमें से तीन गोल्ड, चार सिल्वर और सात ब्रॉन्ज शामिल है। मालूम हो कि भारत ने पहली बार घुड़सवारी में गोल्ड मेडल वर्ष उन्नीस सौ बिरासी में जीता था। BTET अभ्यर्थियों के हंगामे पर आनंद किशोर ने दिया ये जवाब। बीते दिन मंगलवार को Bihar शिक्षक पात्रता परीक्षा के अभ्यर्थियों के द्वारा Bihar विद्यालय परीक्षा समिति के गेट पर राज्य में पिछले छह वर्षों से BTET का आयोजन न होने को लेकर Bihar सरकार के शिक्षा विभाग के खिलाफ जमकर प्रदर्शन किया गया। बता दें कि अभ्यर्थियों का कहना है कि वर्ष दो हज़ार सत्रह से यह परीक्षा आयोजित नहीं की गई है और इस परीक्षा को लाखों अभ्यर्थियों के द्वारा इंतजार किया जा रहा है। उन्होंने बताया कि शिक्षा का अधिकार एक्ट के सेक्शन तेईस एक में भी इस बात का जिक्र किया गया है कि हर राज्य में एक बार इस परीक्षा का आयोजन किया जाना है, लेकिन इसके बावजूद भी पिछले छह वर्षों से इस परीक्षा का आयोजन नहीं किया गया। इस परीक्षा के नहीं होने के कारण लाखों छात्र बीएससी की परीक्षा से वंचित रह गए। वहीं इस पर Bihar बोर्ड के अध्यक्ष आनंद किशोर के द्वारा कहा गया कि इसमें वे कुछ नहीं कर सकते, शिक्षा विभाग की ओर से आदेश आने के बाद ही हम इस परीक्षा का आयोजन करवा सकते हैं। सुशील मोदी ने CM Nitish के राज्यपाल बनने की इच्छा को लेकर किया बड़ा खुलासा। Bihar के पूर्व उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी के द्वारा Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के राज्यपाल बनने की इच्छा को लेकर एक टीवी चैनल से बातचीत करते हुए एक बड़ा खुलासा किया गया है। उन्होंने कहा कि कई लोगों को नीतीश कुमार के करीबी है। उन्होंने बीजेपी को कहा है कि नीतीश कुमार को राज्यपाल बना दीजिए, वे राजद को छोड़ना चाहते हैं। उन्होंने कहा कि लेकिन बीजेपी नीतीश कुमार को साथ लेने के लिए तैयार ही नहीं है और उनकी साथ लेने का कोई सवाल ही नहीं उठता है और अगर किसी परिस्थिति में केंद्र की ओर से ऐसा फैसला लिया भी जाता है तो Bihar बीजेपी में विद्रोह हो जाएगा। उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार के बीजेपी में आने की सारी अटकलें बेकार और बेमानी है, इसका कोई मतलब नहीं बनता है। बीजेपी अब किसी भी सूरत में नीतीश कुमार से दोस्ती नहीं करेगी। Bihar बीजेपी तो नीतीश के नाम तक को नहीं सुनना चाहती। थर्ड ओडीआई में ऐसी होगी टीम इंडिया की प्लेइंग इलेवन। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ खेले जा रहे तीन मैचों की वनडे सीरीज में दो मैचों में जीत हासिल करते हुए सीरीज को अपने नाम करते हुए भारतीय टीम आज ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ इस सीरीज को तीसरा और आखिरी मुकाबला राजकोट के सौराष्ट्र क्रिकेट एसोसिएशन स्टेडियम में खेलने के लिए उतरने वाली है। बता दें कि आज का यह मुकाबला जीतकर भारत क्लीन स्वीप करना चाहेगी, तो वहीं ऑस्ट्रेलिया की टीम इस मैच को जीतकर अपना सम्मान बचाना चाहेगी। मालूम हो कि आज के मुकाबले में भारतीय टीम के प्लेइंग इलेवन में सीनियर्स टीम की वापसी होगी। आज के मैच में विराट कोहली, रोहित शर्मा, हार्दिक पांड्या और कुलदीप यादव भी खेलने वाले हैं। वहीं इस मैच से शार्दुल ठाकुर और शुभमन गिल को आराम दिया गया है। ऐसे में पारी का आगाज रोहित शर्मा और ईशान किशन करते नजर आएंगे। वहीं अक्षर पटेल अपनी इंजरी से पूरी तरह उभर नहीं पाने के कारण आज के मैच में नजर नहीं आएंगे और जसप्रीत बुमराह अपनी गेंदबाजी का रंग जमाते दिखाई देंगे।
सरदार पटेल के बड़े भाई एवं प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी विठलाल भाई पटेल का जन्म अठारह सौ इकहत्तर में हुआ। भारतीय निर्देशक यश चोपड़ा का जन्म उन्नीस सौ बत्तीस में हुआ। भारतीय धार्मिक नेता माता अमृतानंदमयी का जन्म उन्नीस सौ तिरपन में हुआ। भारतीय क्रिकेट खिलाड़ी लक्ष्मीपति बालाजी का जन्म उन्नीस सौ इक्यासी में हुआ। समाज सुधारक राजा राम मोहन राय का निधन अठारह सौ तैंतीस में हुआ। गीतकार आशु कवि राजेश राज का निधन उन्नीस सौ छप्पन में हुआ। मध्य प्रदेश के प्रमुख सामाजिक और राजनीतिक कार्यकर्ता बृजलाल वियानी का निधन उन्नीस सौ अड़सठ में हुआ। विख्यात पुस्तकालय के अध्यक्ष और शिक्षा शास्त्री रंगनाथन एस आर का निधन उन्नीस सौ बहत्तर में हुआ। प्रसिद्ध भारतीय ठुमरी गायिका शोभा गुर्टू का निधन दो हज़ार चार में हुआ। हिंदी फिल्मों के एक प्रसिद्ध पार्श्व गायक महेंद्र कपूर का निधन दो हज़ार आठ में हुआ। भारतीय राजनीतिज्ञ, लेखक और कांग्रेस के सदस्य सैयद अहमद का निधन दो हज़ार पंद्रह में हुआ। आज के दिन को विश्व पर्यटन दिवस के रूप में मनाया जाता है। वायरल में आज हम बात करेंगे लोकसभा चुनाव के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे लोकसभा चुनाव के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने एक ट्वीट में लिखा है कि क्या लोकसभा चुनाव में मतदान नहीं किए जाने पर बैंक अकाउंट से तीन सौ पचास रुपए कट जाएंगे। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि यह खबर फर्जी है। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने ऐसा कोई निर्णय नहीं लिया है। जिम्मेदार नागरिक बने, मतदान अवश्य करें। व्हाट्सएप चैनल पर जल्द मिलेगा रिप्लाई का ऑप्शन। व्हाट्सएप ने हाल ही में चैनल फीचर लॉन्च किया है जो इंस्टाग्राम पर मौजूद फीचर के समान है। व्हाट्सएप के इस फीचर के जरिए यूजर्स अपना चैनल या ग्रुप बनाकर लोगों तक जानकारी पहुंचा सकते हैं, लेकिन इस फीचर में अभी रिप्लाई का ऑप्शन नहीं है। इसे जल्द ही व्हाट्सएप अपडेट करने वाला है। डब्ल्यू ए बीटा इन्फो की रिपोर्ट के अनुसार एंड्रॉइड पर बीटा यूजर्स को दो दशमलव दो तीन दशमलव दो शून्य दशमलव नौ अपडेट मिल रहा है, जिसमें एक नई सुविधा है जो चैनल निर्माताओं को उनके चैनलों की स्थिति के बारे में सूचित रखने के लिए डिजाइन किया गया है, खासकर जब वे विशिष्ट देशों में बंद है। बता दें कि चैनल निर्माता को उनके कंटेंट की जानकारी देने के लिए व्हाट्सएप जल्द ही चैनल में रिप्लाई का ऑप्शन जोड़ने जा रहा है, जिसमें चैनल निर्माता को पॉपअप के जरिए रिप्लाई की जानकारी मिलेगी। साथ ही इसमें रिप्लाई करने वाले व्यक्ति की प्राइवेसी का पूरा ध्यान रखा जाएगा, जिससे उसका नंबर सार्वजनिक न हो। अभिनेत्री वहीदा रहमान चुनी गई Dada Saheb Phalke life time achievement award के लिए। सूचना व प्रसारण मंत्री अनुराग ठाकुर के द्वारा एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर ट्वीट कर जानकारी देते हुए लिखा गया है कि मुझे यह घोषणा करते हुए बेहद खुशी और सम्मान की अनुभूति हो रही है कि वहीदा रहमान जी को भारतीय सिनेमा में उनके उत्कृष्ट योगदान के लिए इस साल प्रतिष्ठित Dada Saheb Phalke life time achievement पुरस्कार से सम्मानित किया जा रहा। वहीदा जी को हिंदी फिल्मों में उनकी भूमिकाओं के लिए समीक्षकों द्वारा सराहा गया है। अपने पांच दशकों से अधिक के करियर में उन्होंने अपनी भूमिकाओं को बेहद खूबसूरती से निभाया है, जिसके कारण उन्हें फिल्म रेशमा और सेरा में एक कुलवधु की भूमिका के लिए राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार मिला। पद्मश्री और पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित वहीदा जी ने एक भारतीय नारी के संपन्न प्रतिबद्धता और ताकत का उदाहरण दिया, जो अपनी कड़ी मेहनत से पेशेवर उत्कृष्टता के उच्चतम स्तर को हासिल कर सकती है। ऐसे समय में जब ऐतिहासिक नारी शक्ति वंदन अधिनियम संसद द्वारा पारित किया गया है, उन्हें इस लाइव हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, Bihar पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, Bihar स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपया करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में बीसीसीआई ने किसको डोमेस्टिक और इंटरनेशनल सीजन के लिए ऑफिशियल पार्टनर चुना है? Option A SBI life, option B HDFC bank, option C Puma, option D Byju's. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए एसबीआई लाइफ। अगला सवाल, हाल ही में ग्रीस देश के एपिडेंस माउंट पिंडोस पर स्थित जागोरोचो रिया को किस सूची में शामिल किया गया है? Option A Guinness book, option B भारतीय धरोहर, ऑप्शन सी यूनेस्को की विश्व धरोहर, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी यूनेस्को की विश्व धरोहर। अगला सवाल, Bihar भारत के किस भाग में स्थित है? ऑप्शन ए दक्षिण पूर्व, ऑप्शन बी दक्षिण पश्चिम, ऑप्शन सी उत्तर पश्चिम, ऑप्शन डी उत्तर पूर्व। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी उत्तर पूर्व। अगला सवाल, Bihar में मानसून कहां से आता है? ऑप्शन ए अरब सागर से, ऑप्शन बी बंगाल की खाड़ी से, ऑप्शन सी हिंद महासागर से, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी बंगाल की खाड़ी से। अगला सवाल, गुप्त काल के किस राजा ने महाराजा धीराज की उपाधि धारण की? Option A Samudragupta, option B Ramagupta, option C Skandagupta, option D Chandragupta प्रथम। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए समुद्रगुप्त। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है गोनर शर्मा, उमेश ऋषिदेव, रंजीत मिश्रा, जय कुमार यादव, चंद्रदीप, नुन्नू गोलू कुमार, रामनवी मांझी, मोहम्मद शकील हुसैन, रियांश कुमार, पवन सिंह, विष्णुदेव, शैलजा कुशवाहा, मोहम्मद असगर कमाल, सदुल्लाह पलवी, मंटू कुमार, कामाख्या महतो। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार जमीन फर्जीवाड़े को रोकने के लिए सरकार की ओर से क्या कदम उठाए जाने चाहिए? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar की तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देखें तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।